Hello guys, welcome to Ktsboutique. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं lahanga saree. बहुत ही प्यारा लुक देख सकते हैं, कितना अच्छा लुक इसका साड़ी का आ रहा है। नेट पट्टी का ब्लाउज है इसके साथ। तो चलिए बनाते हैं हम इस साड़ी को। इसके लिए मैंने कपड़ा जो है वो चार तह में फोल्ड किया हुआ है और इसके नीचे का जो स्कर्ट के नीचे का जो पार्ट निकाल रहे हैं वो निकाल रहे हैं हम अम्ब्रेला में। इसमें चार तह में हमने फोल्ड किया हुआ है और इसको जो इसकी चौड़ाई है वो मैंने बीस इंच रखी हुई है। ये जो गोल चौड़ाई है इसकी लंबाई मैंने रखी है इक्कीस इंच, बीस इंच गोलाई में। इसके जो हम अम्ब्रेला जैसे फ्रॉक वगैरह काटते हैं वैसे ही ये कटेगा। तो इस पर पूरे पे निशान लगा के हम इसको काट लेंगे। ये हमारा जो साड़ी के जो नीचे का भाग हमने जो देखा था वो इसका नीचे का जो भाग होता है वो काट रहे हैं हम। ये हमने चार तह में अम्ब्रेला टाइप में रखा हुआ है। ये हमारा कट गया है। अब हम दुपट्टा निकाल लेंगे। इसमें हमें ढाई मीटर का दुपट्टा चाहिए होता है और इसकी चौड़ाई रखेंगे पच्चीस इंच। जो हम दुपट्टे की चौड़ाई रखेंगे क्योंकि उसमें हम सात इंच का या पाँच इंच की हम उसमें फ्रिल डालते हैं, तो इसे हम पच्चीस इंच रखेंगे। काफ़ी चौड़ा होता है पच्चीस इंच की चौड़ाई में भी। ये हम दुपट्टा निकाल लेंगे इसका। ये हम इस ये दुपट्टा हम काट लेंगे।
दुपट्टा हमारा काट दिया है हमने, उसे साइड में रख लेंगे। अब हम इसकी फ्रिल निकालेंगे। इसकी फ्रिल हमें जितना हमारा ढाई मीटर का दुपट्टा होता है तो पाँच मीटर हमें इसमें फ्रिल लगानी होती है। डबल यानी कि डबल फ्रिल लगती है इसमें। तो हम सात इंच हमने इसकी चौड़ाई रख ली है जो, और लंबाई तो अपने हिसाब से रख ही सकते हैं हम। ये हम फ्रिल भी काट लेंगे। ये हमारी फ्रिल भी कट हो गई है। उसके बाद जो हम ऊपर का स्ट्रेट भाग बनाते हैं साड़ी का, उसे कट कर लेंगे। ये हमने बीस इंच इसकी जो चौड़ाई ली है और इसकी लंबाई जो हमने ली है वो ली है, जो लंबाई ली है हमने वो ली है हमने तीस इंच इसकी, क्योंकि पंद्रह इंच की हमारी जो नीचे जो हमने अम्ब्रेला वाला पार्ट लिया था वो पंद्रह इंच का है, तो ये हमने बीस तीस इंच ली है। तो उसमें मोड़ेंगे नीचे से तो वो इकतालीस बयालीस इंच हम रखते हैं पूरी लंबाई। ये भी हमारी कट हो गई है। उसके बाद जो हम इसमें ऊपर बेल्ट अटैच करते हैं उसके लिए जितना हमने जो ऊपर की स्कर्ट के लिए कपड़ा काटा था वो बेल्ट भी उतनी ही काट लेंगे, और जो लंबाई होगी उस बेल्ट की वो चार इंच होगी, क्योंकि डबल करके आ जाएगी बेल्ट तो वो फोल्ड होके सही आ जाती है। बेल्ट हमारी कट हो गई है। उसके बाद मशीन पर लेके चलते हैं। जो हमने स्कर्ट काटी हुई थी ऊपर की, उसको साइड से पहले सिलेंगे। जो हमने लंबाई जिसकी तीस इंच और चौड़ाई बीस इंच काटी हुई थी, फोल्ड करके उसको साइड से सिल देंगे।
ये साइड हमारी सिल गई है। इसमें हम जिप नहीं लगाएँगे, इसमें हम लास्टिक डाल लेंगे। ऊपर जो हम बेल्ट लगाएँगे उसमें लास्टिक डाल लेंगे। उसके बाद जो हमने अम्ब्रेला, उसके बाद जो हमने अम्ब्रेला वाला जो पार्ट काटा था उसके नीचे हम इसे अटैच कर देंगे। पूरी गोलाई में लेके उसको हम पूरे में अटैच कर देंगे। इसको पूरा फ्रिल डाल के हमने अटैच कर लिया है। अब हमारी स्कर्ट पहले बन के तैयार है। ये हमारी स्कर्ट बन गई है। इसमें जब हम पल्लू अटैच कर देते हैं तो साड़ी बन जाती है। अब इसके नीचे वाले पार्ट में जो पहले प्लास्टिक वायर लगा लेंगे इसमें। नीचे हम इसे एकदम खड़ा खड़ा लुक देंगे तो इस वजह से इसमें हम प्लास्टिक वायर डाल रहे हैं। पूरे में ऐसे ही फिर प्लास्टिक वायर डाल लेंगे इसमें। अब इसके बीच में जहाँ पे से हमने जो अम्ब्रेला वाला पार्ट स्टार्ट करा था वहाँ पे हम लेस लगा लेंगे।
हमारी लेस भी लग गई है। अब नीचे जो हमने प्लास्टिक वायर लगाया था उसमें भी हम लेस लगा लेंगे तो ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग भी और लुक भी बहुत अच्छा आएगा इससे इसका। प्लास्टिक वायर पे हम लेस लगाते जाएंगे। प्लास्टिक वायर हमारा लग गया है। अब हमारी स्कर्ट ये बनके तैयार है। देखिए कितना अच्छा लुक आया है इसका। ये तैयार है। अब हम इसका दुपट्टा तैयार करेंगे। दुपट्टा तैयार करने के लिए साइड से हम इसमें फ्रिल डाल लेंगे। फ्रिल डल गई है, साइड से इसे कंप्लीट कर लिया है हमने। अब जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी साइड से, तो वहाँ से थोड़ा सा उधेड़ लेंगे, मतलब थोड़ा सा हम इसे इन्हें उधेड़ लिया है। अब साइड से जो हमारी प्लेट हमने डाली थी, प्लेट लगाई हुई है, डाली हुई है, वो हम ये देखिए साइड से हमने प्लेट डाल ली है ये। अब इसमें अटैच कर देंगे इसको, तो ताकि साइड से हमारा पल्लू आ सके।
ये हमारी अटैच हो गई है, साइड से पूरा सिल लेंगे इसको। अब जो हमने यहाँ से ये खोला था थोड़ा, अब उसको भी बंद कर देंगे। इसके साथ इसको भी बंद कर देंगे। अब ऊपर से उठाएँगे। इसमें जो हमने ये चार इंच की जो बेल्ट काटी थी, लंबाई जितना हमारी बीस इंच थी तो बीस इंच ही हमने बेल्ट काटी थी। अब इसमें बेल्ट अटैच कर देंगे हम पूरे में। ये उल्टी तरफ़ से हम अटैच करेंगे ताकि सीधी तरफ़ से हमारी सिलाई अच्छे से आ सके। पूरी अटैच कर लेंगे। ये बेल्ट अटैच हो गई है हमारी। अब जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, वहाँ पे ही लाके उसके ऊपर लाके उसको छोड़ेंगे। छोड़ने के बाद ऊपर से उसको सिल लेंगे पहले। उसके ऊपर रख के उसको सिल लेंगे पहले और फिर उसकी बेल्ट बनाएँगे। हमारी नीचे वाली बेल्ट कंप्लीट हो गई है। अब ऊपर से इसको उठा के ऐसे ही बेल्ट बनाते जाएँगे। इसमें हम लास्टिक डाल लेंगे।
इसमें इलास्टिक डाल लिया हमने। अब इसको कंप्लीट कर देंगे। ये हमारी कंप्लीट हो गई है। अब उसके ऊपर से सिलाई चला देंगे ताकि वो रुकी भी रहे और अच्छी भी लगे बीच से।